Next question. Question says in an AC uh, series circuit, instantaneous current is zero. Uh, current is zero when the instantaneous voltage is maximum. Connected to the source may be uh, हमारे ऑप्शन है pure indicator, uh, pure inductor, pure capacitor, pure resistor या फिर pure combination of an inductor and a capacitor. ना इनमें से बताना है कौन कौन से हमारे ऑप्शन सही हो सकते हैं। ना इसको ऐसे देखना है कि अगर आपका जो आर एल सी सर्किट है, ये आपका आर, उसके बाद एल और ये आपका capacitor, उसको हमने यहाँ पे एक सोर्स पे ऐसे कनेक्ट किया हुआ है, ये आपका आर, ये एल और ये सी। नाउ इसको जो हमने यहाँ पे कनेक्ट किया हुआ है तो ये सिनेरियो जो है कि इंस्टेंटेनियस करंट आपका ज़ीरो हो और आपका उस सिनेरियो में करंट जब ज़ीरो है तो वोल्टेज मैक्सिमम, अ, उस पर हो, तो ये सिनेरियो ऐसा होएगा कि मान लीजिए करंट आपका ऐसे जा रहा है और वोल्टेज आपका उस टाइम पे ऐसे प-, जब वोल्टेज की मैक्सिमम वैल्यू है, ये आपका वी है और ये आई है, तो ये वी और ये आई है आपका करंट। तो जब करंट की वैल्यू मिनिमम है, वोल्टेज मैक्सिमम है, ये तब पॉसिबल है जब एक आपकी साइन और एक आपकी कॉस कर्व हो, यानी कि दोनों के बीच का जो फेज डिफरेंस है delta phi, that will be equal to pi by two. ये आपका सिनेरियो होना चाहिए। नाउ इस, uh, सिचुएशन को अगर हम कंसिडर करें तो मान लीजिए करंट यहाँ पे जो आपका सर्किट में जा रहा है, यहाँ से सोर्स से आपका करंट निकला I naught, uh, sine of omega T, ये आपका करंट है। नाउ इसका अगर हम पोटेंशियल डिफरेंस, uh, लिखेंगे यहाँ पे, तो अगर मान लीजिए करंट आपका है I naught sine omega T, तो इस केस में अगर हम पोटेंशियल, uh, लिखेंगे यहाँ पे तो आपका पोटेंशियल लेट से, uh, उसको हम ई टी कह लेते हैं, ई एज अ, uh, पोटेंशियल हो गया आपका as a function of time T, उसको लिखेंगे this will be equal to I naught R, I naught आपकी इसकी मैक्सिमम वैल्यू है, uh, sine of omega T plus I naught XL minus X C, ये आ जाएगा आपका sine of omega T plus pi by two, ये आपकी इसकी, अ, पोटेंशियल की वैल्यू हो जाएगी। नाउ इस केस में हमने यहाँ पे प्लस पाई बाय टू लिखा है, अज्यूमिंग कि आपका एक्सएल की वैल्यू एक्सी से ज़्यादा है। अगर एक्सी की वैल्यू ज़्यादा होगी तो माइनस आ जाएगा और ये एक्चुअली आप उस माइनस साइन को जब एडजस्ट करेंगे तो ये आपके माइनस, अ, पाई बाय टू की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। ऑल दो इस सिनेरियो में इसका कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं। नाउ इसमें कह रहा है कि अगर आपका, अ, जब करंट की वैल्यू, अ, ज़ीरो तब है जब पोटेंशियल की वैल्यू मैक्सिमम है। Now if that is the case, तो इसका मतलब ये हो गया कि आपका ये सिनेरियो तब पॉसिबल है कि जब आपका, अ, सर्किट जो है उस सर्किट में इसकी वैल्यू तो आपकी ज़ीरो हो जाए और या तो आपका एक्सएल माइनस एक्सी जो है, या तो ये वाला एक्सी ज़ीरो है, सिर्फ आपका, अ, inductor, प्योर inductor का केस होएगा, तो उस केस में आपका ई टी जो है वो आपका sine omega T plus pi by two का केस हो गया। तो प्योर inductor के केस में आपका पॉसिबल है सिनेरियो, या फिर प्योर capacitor हो जाए। प्योर capacitor का मतलब है कि आपका एक्सएल की वैल्यू ज़ीरो हो गई और आपका एक्स सी की वैल्यू होगी। अगेन ये वाला inductor, सॉरी resistor जो है उसकी वैल्यू जीरो है, तो ये वाला भी पॉसिबल है। अगर प्योर resistor का केस हो गया तो वो वाला केस पॉसिबल नहीं होगा, बिकॉज प्योर रेजिस्टेंस का केस है, यानी कि ये दोनों टर्म जीरो हो गई, तो उस केस में करंट और आपका पोटेंशियल दोनों सेम फेज में होंगे। सेम फेज का होने का मतलब ये कि जब करंट की मैक्सिमम वैल्यू पोटेंशियल की भी मैक्सिमम वैल्यू होएगी तो वो दोनों साथ साथ मैक्सिमम होंगे, साथ साथ मिनिमम होएगा। सो प्योर रेजिस्टेंस के केस में ये वाला सिनेरियो पॉसिबल नहीं है। दूसरा है combination of inductor and capacitor, तो यानी कि ये वाली टर्म तो जीरो है ही और ये एक्सएल माइनस एक्सी का कोई एक सर्टेन कॉम्बिनेशन है, तो ये आपका अगेन पॉसिबिलिटी है, आपका सिनेरियो है। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं ए, बी और डी, इन केस में आपका ये सिनेरियो पॉसिबल है। सो ए बी डी यानी कि option one would be the right choice.